नमस्कार सभी को। आज हम रामायण के दूसरे अध्याय यानी अयोध्याकांड पर बात करेंगे। श्री राम के विवाह के कुछ समय पश्चात राजा दशरथ ने श्री राम का राज्याभिषेक करना चाहा, परंतु कैकेयी अपनी दासी मंथरा की सलाह से दशरथ जी के इस फैसले पर कुपित हो गईं। दशरथ जी जब कैकेयी जी को मनाने आए तो कैकेयी ने उनसे वरदान मांगे कि भरत को राजा बनाया जाए और श्री राम को चौदह वर्षों के लिए वनवास में भेज दिया जाए। तब श्री राम के साथ सीता जी और लक्ष्मण भी वन चले गए और चित्रकूट में निवास करने लगे। अयोध्या में पुत्र के वियोग के कारण दशरथ जी का स्वर्गवास हो गया। भरत ने अयोध्या के राज्य को अस्वीकार कर दिया और श्री राम को मनाकर वापस लाने के लिए चित्रकूट चले गए। कैकेयी को भी अपने किए पर अत्यंत पश्चाताप हुआ। भरत तथा अन्य सभी लोगों ने श्री राम के वापस अयोध्या जाकर राज्य करने का प्रस्ताव रखा, जिसे कि श्री राम ने पिता की आज्ञा पालन करने और रघुवंश की रीति निभाने के लिए अमान्य कर दिया। भरत श्री राम की पादुका को साथ लेकर वापस अयोध्या आ गए। उन्होंने श्री राम की पादुका को राज सिंहासन पर विराजित कर दिया और स्वयं नंदग्राम में निवास करने लगे। यहाँ हुआ रामायण का दूसरा कांड समाप्त। आशा है आप सभी को यह video अवश्य पसंद आई होगी। इसके साथ ही करते हैं इस अध्याय का अंत पर आप video को लाइक करना ना भूलें।